नमस्कार दोस्तों, envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में हम आपकी इस न्यूमेरिकल सॉल्यूशन की बुक से प्रीवियस ईयर में आए हुए न्यूमेरिकल क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं। आप में से अधिकांश बच्चों के पास में ये बुक है, परंतु अगर कोई बच्चा अभी तक किसी कारणवश इसको नहीं ले पाया है तो उसको हम बता दें बच्चे, इस बुक में 2012 से लेके 2021 तक के सभी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को हमने स्टेप बाय स्टेप सोल्व किया है और टॉपिक वाइज सेग्रीगेट किया है, जिससे कि जब भी आप कोई टॉपिक जो है तैयार कर रहे हो तो पिछले सालों में आए हुए सभी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जो हैं आप एक साथ प्रैक्टिस कर सकें। तो अगर आप जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बुक आपके पास में होना चाहिए, बहुत म-, आपकी मद-, को मदद मिलेगी इस बुक से अपना जेआरएफ करने में। क्वेश्चन इस प्रकार से है, एक लेक में आपको डिसॉल्व ऑर्गेनिक कार्बन दिया हुआ है जिसका कंसंट्रेशन है 2.5 एम जी पर लीटर, और आपको ऑर्गेनिक मैटर जो है, डिसॉल्व ऑर्गेनिक मैटर जो की कंसंट्रेशन जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो सिंपली आपको अगर सही फॉर्मूला पता है तो आप जो है क्वेश्चन बिल्कुल सही करेंगे। तो फॉर्मूला है आपका O M is equal to one point two seven into O C. O M यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर है एंड ओ सी यहाँ पे ऑर्गेनिक कार्बन है। तो आपको ऑर्गेनिक कार्बन दिया हुआ है क्वेश्चन में 2.5 और सिंपली आपने इसको मल्टीप्लाई करना है 1.27 से, तो आपके पास में आ जाएगा 4.3। तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपना क्वेश्चन जो है सोल्व कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपका आंसर है 4.25 एम जी पर लीटर, ये आपका सही आंसर है इस क्वेश्चन का। तो जस्ट आपको सिंपली एक सही फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसके बाद में छोटी सी कैलकुलेशन आपने करनी होती है। अधिकांश क्वेश्चन जो हैं वो इसी प्रकार के हमारे एग्जाम में आते हैं। तो बच्चों, हम उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे से सभी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जो हैं सोल्व कर रहे होंगे। लगातार आप जो है न्यूमेरिकल क्वेश्चन सोल्व करते रहिए। प्रीवियस ईयर की बुकलेट्स भी आपके पास में हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की लगातार आप प्रैक्टिस करते रहिए। कंटेंट बेसिकली आप लोगों ने बहुत अच्छे से पहले पढ़ लिया है, वो हमने आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट में प्रोवाइड कराया था। एंड बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी हमने यहाँ पे अपलोड की हैं अपने इस चैनल पे, आप लोगों ने देख ही ली होगी, आप देख रहे होगे। अगर आप इस दिशा में लगातार चलते रहेंगे, मेहनत करते रहेंगे तो डेफिनेटली आप जेआरएफ करेंगे बच्चों। जियो बच्चों, टेक केयर। हमारी बेस्ट विशेज आपके साथ में हमेशा हैं, हमेशा रहेंगी। सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए बच्चे।